Hello friend, welcome to my channel Namita kitchen corner. मैं नमिता और आज मैं बनाने जा रही हूँ करेले और आलू की भुंजिया। बहुत ही अच्छी लगती है ये खाने में। इसे बनाने के लिए मैंने एक karela लिया है और उसे अच्छे से साफ़ पानी से धो लिया और इसके दोनों साइड के पार्ट को काट दिया। और मैं इसे बीज से इसलिए काट रही हूँ क्योंकि मुझे इसके बीज निकालने हैं। बीज इसके मुझे पसंद नहीं है। अगर आपको बीज पसंद आते हैं तो आप बीज के साथ ही काट सकते हैं। कहीं कहीं के करेले के बीज जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा टाइट होते हैं और कहीं कहीं के सॉफ्ट होते हैं, तो ये टाइट वाला है इसलिए मैंने इसे निकाल दिया है। तो इसी तरीके से मैंने इसे दोनों में से निकाल दिया और अब हम इसके बारीक बारीक टुकड़े काट लेंगे, पतले पतले। ये देखिए इस तरीके से। तो अभी इसी तरीके से हमने पतले काट लिया। अब हम इसे साइड में रखते हैं और यहाँ पे हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज और तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। इनको हम अच्छे से पहले छील लेते हैं। तो आलू को तो हमने छील लिया, अब प्याज को भी छील देते हैं। और छील लेने के बाद इसे हम अब अच्छे से पानी से धो लेंगे ताकि इसकी गंदगी जो है निकल जाए। काटने के बाद हम इसे नहीं धोएंगे, पहले ही धो लेंगे। तो अभी हमने धो लिया इसे और अब हम इसे काट लेते हैं। आलू को भी हम पतले पतले टुकड़ों में काटेंगे, ये देखिए इस तरीके से। करेले में आलू डाल के बनाने से इसमें के आलू जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। अगर आपको आलू खाना पसंद है तो ये आलू और भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगेंगे आपको। और आलू करेले की भुंजिया ऐसे भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। आपको नहीं भी खाना पसंद है karela तो भी आपको अच्छी लगेगी। एक बार ज़रूर आप इसे ट्राई करें। तो ये देखिए हमने प्याज को भी काट लिया, आलू को भी काट लिया और करेले को भी पहले से काट कर तैयार कर रखा है। तो चलिए अब हम इसे फ्राई करते हैं। कढ़ाई में हम दो टेबल स्पून तेल डाल देंगे। सरसों का तेल डाले हैं, इससे बहुत अच्छा स्वाद आता है इसका। और तेल के गर्म होने के बाद हमने यहाँ पे डाल दिया है प्याज। और प्याज को हम हल्का सा सॉफ्ट होने तक पहले पकाएंगे। गैस के फ्लेम को हम लो कर देंगे। लो फ्लेम पर ही हम या फिर मीडियम, इसी पर ही हम करेले की भुंजिया को बनाकर तैयार करेंगे। प्याज के हल्का सा कलर चेंज होने के बाद और सॉफ्ट होने के बाद हमने इसमें karela और आलू दोनों को साथ में ही डाल दिया है। गैस के फ्लेम को मीडियम या लो ही रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही या फिर लो फ्लेम पर ही इसे हम भुनेंगे तो बहुत ही अच्छा सुनहरा ये भुनकर तैयार होगा। तो एक बार चला लेने के बाद अच्छे से हम इसे ढक देंगे। बीच बीच में हम इसे चेक करते रहेंगे। तो अभी हम इसे बस एक दो मिनट के लिए ढक के पकाए हैं। अभी ये हल्का हल्का सा सॉफ्ट होना स्टार्ट हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे हल्दी और नमक। थोड़ी सी हल्दी डालेंगे कलर के लिए। ये देखिए एक चौथाई चम्मच हमने हल्दी डाला है। और उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। और नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिलाएंगे।
तो इसी तरीके से हम इसे चलाते हुए मिला लेते हैं। karela हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, इसलिए कभी ना कभी बीच में हफ्ते में एक दो बार हमें karela बनाकर खा लेना चाहिए। karela के तो बहुत से ही डिश बनते हैं, लेकिन ये सिंपल सी डिश भी बहुत अच्छी लगती है और आसानी से बन भी जाती है। तो बीच में हम इसे फिर से चेक कर रहे हैं। अभी देखिए इसे अभी हमें लाल करना होगा, हल्का सा सुनहरा। तो अभी हम इसे वापस ढक देते हैं। इसी तरीके से बीच-बीच में चलाते हुए और ढकते हुए हम इसे सुनहरा होने तक पका लेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से सुनहरा हो गया है, ऑयल भी अलग हो गई है। तो इसी तरीके से हमें इसे फ्राई करना है सुनहरा होने तक। तो अब हम गैस के फ्लेम को बंद करेंगे और इसे सर्व कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छा ये बनकर तैयार हो गया है। आप इसे रोटी, पराठा, पूड़ी किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है। सो फ्रेंड्स, आपको ये मेरी सिंपल सी करेले की भुजिया की रेसिपी अच्छी लगी तो रेसिपी को लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।